Hello and welcome. ये हम लोगों का नाइन्थ लेक्चर है matrix पे। तो इस लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ कुछ बातों पे डिस्कस करना चाहता हूँ कि ये जो लेक्चर है ये प्री रिकॉर्डेड है, ये लाइव नहीं है, ठीक है। देखिए, प्री रिकॉर्डेड वीडियोस को आप किसी भी टाइम में देख सकते हैं, किसी भी टाइम में आप कंफर्टेबल टाइम में देख सकते हैं जब आपको मन होगा। तो अगर हम किसी एक टाइम बाउंड को बांध देते हैं और उस टाइम लाइव आते हैं तो मे बी ये अदर स्टूडेंट्स के जो वो दूसरे जगह अगर वो पढ़ाई कर रहे होंगे और हमारा भी लेक्चर देख रहे होंगे तो उनके भी टाइम को हैम्पर कर सकता है। तो अभी फ़िलहाल जो है हम लोग प्री रिकॉर्डेड वीडियो को ही पोस्ट कर रहे हैं, जिससे स्टूडेंट को टाइम के साथ कोई भी बाउंडेशन ना हो, वो टाइम के साथ बंधे नहीं कि जो है हम लोग इतने टाइम में ही स्टार्ट करेंगे वीडियो और उस टाइम तैयार रहना है, क्योंकि मुझे नहीं पता है कि आप क्या कर रहे हैं और कोई स्टूडेंट ऐसा भी होगा जो काम करता होगा वो उस टाइम में अवेलेबल नहीं होगा, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल हम लोग जो है प्री रिकॉर्डेड वर्जन ही डाल रहे हैं लेक्चर्स के, जिसको कि स्टूडेंट्स किसी भी टाइम में जब भी उन्हें समय मिले वो उन्हें देख सकते हैं। हाँ, ये अलग बात है कि लाइव क्लासेस के कुछ मेरिट्स भी हैं, जैसे कि लाइव क्लासेस से जो हम दोनों की स्टूडेंट्स और टीचर के बीच जो है वो इंटरेक्शन बढ़ेगा, ठीक है। But at the end of the day आपको ये ही माइंड में रहना चाहिए कि आप यहाँ पे आए हैं तो कुछ सीख करके जाएं, और मेरा ये मोटो रहेगा कि मैं कुछ सिखा करके जाऊं, ठीक है। तो क्लासेस लाइव हो या प्री रिकॉर्डेड हो, उनसे आपको कोई भी डिफरेंस नहीं होना चाहिए। आपको ये दिमाग में रखना है कि मैं जो टाइम को इन्वेस्ट कर रहा हूँ, मैं जिस टाइम में देख रहा हूँ कोई भी चीज़ या इन्वेस्ट कर रहा हूँ किसी पर्टिकुलर चीज़ पे कोई टाइम, तो उससे मुझे कुछ सीखने को मिला या नहीं मिला, ठीक है। तो ही आपके तो ही आपका जो टाइम का इन्वेस्टमेंट होगा वो वर्थफुल होगा, अदरवाइज आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा। होप सो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और रिक्वायर्ड होने पे हम लोग जल्द ही जो है लाइव क्लासेस स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग बिना समय गंवाए ही इस लेक्चर को, जो हम लोग का matrix का नाइन्थ लेक्चर है, उसको स्टार्ट करते हैं। तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने क्या देखा था कि दो matrix का मल्टीप्लिकेशन यानी कि गुणन कब पॉसिबल होगा, देखा था हम लोगों ने, ठीक है। और ये देखा था कि जब गुणन हो गया है तो जो मल्टीप्लिकेशन के बाद उसका ऑर्डर क्या होगा, मतलब मल्टीप्लिकेशन कर दिए तो matrix का ऑर्डर क्या होगा। अगर ए और बी matrix है तो ए बी matrix का ऑर्डर क्या होगा, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोगों ने देखा था। अब हम लोग फर्दर आगे जो है कुछ कुछ पॉइंट पे और भी मल्टीप्लिकेशन पे, गुणन पे, matrix के गुणन पे और भी पॉइंट को डिस्कस करेंगे और डिटेल में हर पॉइंट को हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, तो सबसे पहला जो पॉइंट आता है वो ये आता है कि यदि आपका ए और बी, मैं ए और बी बोल रहा हूँ जो कि मैं गलत बोल रहा हूँ, यहाँ क्या होगा ए बी यानी कि ए मल्टीप्लिकेशन बी, यदि ए बी डिफाइंड है, मतलब ए और बी कोई matrix है और वो डिफाइंड है मतलब परिभाषित है। परिभाषित होने का क्या नियम था वो हम लोगों ने डिस्कस किया था लास्ट लेक्चर में, ठीक है। तो अगर ए और बी डिफाइंड है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि बी और ए भी डिफाइंड होंगे, ठीक है। बी और ए भी डिफाइंड नहीं भी हो सकते हैं, ठीक है। वो तो डिपेंड करेगा उनके स्तंभ या पंक्ति पे, यानी कि उनके रो या कॉलम पे डिपेंड करेगा। अब जैसे कि देखिए लास्ट टाइम भी हम लोगों ने इस पे डिस्कस किया था, चलिए एक बार हम लोग और देख लेते हैं कि ये बात सत्य क्यों नहीं है, ठीक है। तो तो यहाँ देखिए, यहाँ ए यहाँ ए का ऑर्डर क्या है, ये देखिए ए का ऑर्डर ये टू क्रॉस टू है, ठीक है। और बी का ऑर्डर क्या है, टू क्रॉस वन, ठीक है। यानी कि अगर ए बी को डिफाइंड होना है, यानी ए बी को अगर डिफाइंड होना है तो ए का जो कॉलम है उसमें कितना नंबर है कॉलम का, दो है, तो दो, ठीक है। और बी का जो रो है, ठीक है, वो कितना है, दो, तो दो, यानी कि ए बी डिफाइंड है, सही है, ठीक। अब बी ए चेक करते हैं, तो बी का हम क्या देखेंगे, अब बी का हम कॉलम देखेंगे और ए का क्या देखेंगे, हम रो देखेंगे, ठीक है। तो बी का कॉलम आप देखिए, चेक करिए कि कितने नंबर ऑफ कॉलम है, तो बी में एक कॉलम है, ठीक है, यही एक कॉलम है ना, ये वाला, ठीक। बी में एक कॉलम है और रो कितना है बी में, सॉरी ए में रो कितना है, क्योंकि हम बी ए चेक कर रहे हैं, तो रो जो है दो है, दो, ठीक है। तो देखिए वन जो है वो टू के बराबर है, नहीं है, तो बी ए इस केस में जो है वो डिफाइंड नहीं है, ठीक है। तो बी ए हम क्या बोल सकते हैं कि वो डिफाइंड नहीं है, परिभाषित नहीं किया जा सकता है, मतलब कि इसका मल्टीप्लिकेशन बी ए जो है वो पॉसिबल नहीं है, जबकि ए बी का मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, ठीक है। तो पहला पॉइंट क्या था कि अगर ए बी अगर by the chance by the chance नहीं, अगर ए बी अगर आपका डिफाइंड है, मतलब कि ए और बी मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है दो matrix का, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि बी और ए भी पॉसिबल होगा।
ठीक, तो ये बात आपका क्लियर हो गया। अगर आपको किसी तरह का डाउट है, ठीक है, तो आप यहाँ कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं, या नहीं तो आप telegram ग्रुप पे ऐड होइए, या नहीं तो व्हाट्सएप ग्रुप पे ऐड होइए, कहीं पर भी ऐड हो करके आप जो है क्वेश्चंस अगर सॉल्व कर रहे होंगे सही में तो आप वहाँ पे भी पूछ सकते हैं। मैथमेटिक्स is मतलब मैथमेटिक्स जो है वो ऑल अबाउट जो है वो आपका क्वेश्चन सॉल्व का है। ठीक है, आप कितने क्वेश्चंस लगा सकते हैं, जितने क्वेश्चंस लगाइएगा आपका उतना क्लियर होगा कॉन्सेप्ट। ठीक है, तो <clears throat> पहला पॉइंट हो गया। तो पहला पॉइंट यही था ना कि यदि ए और बी परिभाषित है तो आवश्यक नहीं है कि बी और ए भी परिभाषित होंगे। परिभाषित होने का सेंस मतलब क्या, यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन का सेंस है, मतलब ए और बी का मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है तो तो ये तो था आपका फर्स्ट पॉइंट का। तो और दूसरा पॉइंट क्या बोल रहा है कि अगर मान लेते हैं कि हमको किसी दो matrix का ए बी और बी ए दोनों परिभाषित होना है, मतलब कि दोनों का मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, यानी तो आप ए बी करें या बी ए करें, दोनों पॉसिबल हो। ठीक है, तो उसके लिए क्या कंडीशन हो सकता है, थोड़ा सा सोचिएगा, आप लोग को पता चल जाएगा। ठीक है, तो देखिए जब ए बी का सबसे पहले तो देखिए मान लेते हैं कि जो है ए matrix जो है आपका वो एम क्रॉस एन ऑर्डर का है। ए matrix जो है आपका वो एम क्रॉस एन का है और बी matrix जो है वो आपका के क्रॉस एल ऑर्डर का है। अब जैसे कि देख लीजिए, मान लेते हैं कि हमको ए बी देखना है कि ए बी डिफाइंड है या नहीं, मतलब कि परिभाषित है या नहीं, इनका मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है या नहीं। तो क्या करना है, ए का हम क्या देखते हैं, अगर ए बी को हमको देखना है कि ए बी पॉसिबल है या नहीं, तो ए का हम क्या देखेंगे, कॉलम देखेंगे, ठीक, और बी का रो देखेंगे और चेक करेंगे कि दोनों बराबर है या नहीं। अगर बराबर है तो ए बी पॉसिबल है, मतलब कि ए और बी को मल्टीप्लाई आप कर सकते हैं, ए और बी matrices को आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। सेम वे में अगर हमको बी ए चेक करना है, मतलब ये बी ए चेक करना है, मतलब क्या, बी ए का मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है या नहीं, तो बी का हम क्या देखेंगे, कॉलम, जो पहले में लिखा रहेगा उसका हम कॉलम देखेंगे, ठीक है, और ए का क्या देखेंगे, रो देखेंगे। ठीक है, तो जो है इस तरह से हम लोग पहले देखेंगे। तो सबसे पहले देख लीजिए, मान लेते हैं कि ए जो है अगर आपका वो ए जो है वो आपका एम क्रॉस एन ऑर्डर का matrix है, ए जो है वो आपका एम क्रॉस एन ऑर्डर का matrix, और बी जो है आपका वो के क्रॉस एल ऑर्डर का matrix है। ठीक, तो अगर ए बी को डिफाइंड होना है, ए बी को अगर परिभाषित होना है, ए बी का अगर मल्टीप्लिकेशन को पॉसिबल करना है, तो ए का कॉलम एन और बी का रो यानी कि के, दोनों क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। तो हम इससे क्या बोल सकते हैं, यहाँ पे एन इक्वल टू के होगा तो ए बी पॉसिबल है। और अगर बी ए को परिभाषित करना है, मतलब कि बी ए का मल्टीप्लिकेशन को पॉसिबल करना है या बी ए को डिफाइंड करना है, तो बी का कॉलम, बी का कॉलम क्या है, एल है, एल ये किसके इक्वल होना चाहिए, ए के रो के बराबर। ए का रो क्या है, एम है, एम, ठीक है। तो अब देखिए किसी दो matrix का ए बी या ए और बी दो matrix है, तो ए बी या बी ए दोनों डिफाइंड हो, ठीक है, तो इसके लिए यही कंडीशन होगा, ठीक है। आप इसको ध्यान से समझ लीजिए, अगर नहीं समझ आ रहा है तो वीडियो को फिर से पीछे करिए, ठीक है, और फिर से इस चीज़ को समझिए, ठीक। अब क्या पॉइंट आ रहा है कि अगर मान लेते हैं कि ए और ए बी, मतलब कि ए मल्टीप्लिकेशन बी और बी मल्टीप्लिकेशन ए दोनों अगर परिभाषित है, यानी कि दोनों अगर डिफाइंड है, यानी कि दोनों अगर दोनों वे से अगर मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, तो क्या ए बी और बी ए का जो रिजल्ट आएगा मल्टीप्लिकेशन के बाद, क्या वो दोनों सेम होगा, ठीक है। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि दोनों सेम होगा, ठीक है। ए बी परिभाषित है और बी ए भी परिभाषित है, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि ए बी का जो रिजल्ट आएगा और बी ए का जो रिजल्ट आएगा वो दोनों बराबर होगा, ठीक है। इस पॉइंट को अभी हम लोग ध्यान में रखेंगे। अब देखिए, अब इसी पॉइंट से ये जो हम लोग सेकंड वाला पॉइंट पढ़े, इससे इसी से हम लोग एक और कंक्लूजन निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए एक इसको सेकंड वाले पॉइंट का नाम एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए कि एक जो है आपका ए जो है आपका कितना का matrix है, आपका ए जो है तीन कॉलम है इसमें और दो रो है। बी जो है आपका वो उसमें आपका तीन रो है और दो कॉलम है, ठीक है। तो देखिए अगर हमको ए बी डिफाइन करना है, ए बी डिफाइन करना है तो ए में ए का कॉलम देखेंगे तो कितना कॉलम है, दो, और बी का क्या देखेंगे हम, बी का हम आपका रो देखेंगे, ठीक है। तो सॉरी, इसको हम आ, अगर इस तरह से देखेंगे तो ए बी इस केस में डिफाइंड नहीं होगा, लेकिन इसको हमको पहले आप थोड़ा चेंज करते हैं इसके ऑर्डर को, और तब हम आपको इसको समझने में कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो मान लीजिए ए का ऑर्डर कितना है, ए का ऑर्डर मान लीजिए टू क्रॉस थ्री है, ठीक है। तो देखिए अगर ए बी को डिफाइंड होना है तो ए का कॉलम, ए का कॉलम कितना है, तीन है, ठीक है, ए का कॉलम तीन है, ठीक है, और बी का रो के बराबर होना चाहिए, बी का रो कितना है, तीन है, यानी कि थ्री इक्वल टू थ्री, यानी कि ए बी पॉसिबल है, यानी कि ए बी परिभाषित है, यानी कि ए और बी का मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, ठीक है। अब इसी matrix में हम बी ए चेक करते हैं, तो बी ए चेक जब करेंगे, ठीक है, तो बी का हम क्या देखेंगे, कॉलम देखेंगे, तो बी का कॉलम कितना है, तीन है, ठीक है, और ए का क्या देखेंगे, ए का जो है हम आपको उसका सॉरी बी का कॉलम देखेंगे तो बी का कॉलम कितना है, दो है, तो यहाँ दो होगा। और ए का क्या देखेंगे, रो देखेंगे, तो ए का रो कितना है, दो है, दो, यानी कि टू इक्वल टू टू, यानी कि बी ए भी पॉसिबल है। अब हम एक एग्जाम्पल लेंगे ए और बी, वो टू बाई थ्री का matrix होगा ए, और बी जो है वो थ्री बाई टू का matrix होगा। और वहाँ आपको हम दिखाएंगे कि ए बी भी मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है और बी ए भी मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, लेकिन दोनों का जो रिजल्ट आएगा वो सेम नहीं होगा। ठीक है, तो ये था आपका। अब देखिए इसी से जो है ना ये थर्ड नंबर पॉइंट बना है। अब बोल रहा है ना कि if A and B are square matrices of the same order, इस पे ध्यान देने की बात है, ऑफ the same order मतलब कि अगर ए टू बाई टू का है तो बी भी टू बाई टू का होगा, तो ऑब्वियस है कि ए बी भी डिफाइंड होगा और बी ए भी डिफाइंड होगा, ऑब्वियस है ना। क्योंकि देखिए अगर मान लेते हैं कि ए सबसे पहले तो स्क्वायर matrix है तो रो और कॉलम बराबर होना चाहिए। ए अगर टू बाई टू का matrix है और जो आपका बी है वो भी टू बाई टू का matrix है, ठीक है, ऑफ the same order का रहना चाहिए। या ए यानी तो थ्री बाई थ्री का matrix हो सकता है या फोर बाई फोर का matrix होता है, और बी भी आपका फोर बाई फोर का matrix होता है। तो इसमें देखिए सारा चीज़ तो बराबर है एक दूसरे के, तो इसका रो इसका कॉलम, यानी कि अगर ए बी को डिफाइन करना है तो ए का कॉलम दूसरे का बी का रो, दोनों टू टू है, तो यानी ए बी भी डिफाइंड है। बी ए को डिफाइन करना है यानी बी का कॉलम टू है और ए का रो टू है, दोनों टू टू है, यानी बी ए भी डिफाइंड है। ठीक है, तो अगर मान लेते हैं कि स्क्वायर matrix है और सेम दोनों की दो, दोनों matrix जिसका मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं वो स्क्वायर matrix है फर्स्ट, और दूसरा क्या कि सेम ऑर्डर का है, दोनों matrix स्क्वायर है प्लस दोनों सेम ऑर्डर का है। ठीक है, तो उस केस में दोनों डिफाइंड होगा, ए बी भी डिफाइंड होगा और बी ए भी डिफाइंड होगा। और ये हमेशा जान के रखिए कि दोनों डिफाइंड, इसका मतलब ये नहीं कि दोनों का रिजल्ट जो है वो समान होगा, ये पॉसिबल नहीं है। ठीक है, ये नेसेसरी कंडीशन नहीं है कि अगर दोनों परिभाषित है ए बी और बी ए दोनों परिभाषित है तो दोनों का रिजल्ट सेम नहीं होगा, ये आपका हर केस में पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो ये था तीन पॉइंट अभी तक हम लोगों ने matrix के मल्टीप्लिकेशन पे अभी तक डिस्कस किया। ठीक है, अब जो है हम लोग क्या करते हैं कि अब देखिए यही हम बोल रहे थे ना उस वक्त से कि अगर ए और B, even if A B and B A are both are defined, मतलब दोनों परिभाषित है, मतलब कि दोनों पॉसिबल है मल्टीप्लिकेशन दोनों वे से, ए बी भी मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल और बी ए भी multiplication possible, it is not necessary that A B equal to B A, मतलब ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि ए बी जो है वो बी ए के बराबर हो जाए। ठीक है, तो चलिए इस पे ना एक हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं जिसमें कि ए बी भी मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल होगा और बी ए भी पॉसिबल होगा। ठीक है, लेकिन हम लोग देखेंगे कि दोनों का रिजल्ट जो है वो डिफरेंट डिफरेंट आएगा। ठीक है, तो यही एग्जाम्पल है। सबसे पहले तो इसका चेक करिए कि ए बी और बी ए पॉसिबल है कि नहीं। ठीक है, तो पहले हम लोग ए बी चेक करते हैं।
सबसे पहले तो चेक करने से पहले हम लोग को इसका ऑर्डर पता रहना चाहिए। तो देखिए इसका ऑर्डर कितना हो जाएगा, कितने रो हैं, दो रो हैं, एक दो, और कॉलम कितना है, एक दो तीन, तो यानी कि ये कितना का हो गया, टू बाई थ्री का matrix हो गया। इसमें कितना रो है, एक दो तीन, और कॉलम कितना, एक दो, यानी कि ये थ्री बाई टू का matrix हो गया। ठीक, अगर ए बी को डिफाइंड होना है, ए बी को अगर परिभाषित होना है, ए बी का मल्टीप्लिकेशन अगर पॉसिबल होना है, तो ए का रो कितना है, सॉरी ए का कॉलम कितना है, तीन है, और बी का बी का रो कितना है, तीन है, तीन तीन दोनों है, यानी कि ए और बी पॉसिबल है। सेम वे में अगर हम बी ए को चेक करेंगे तो बी का हम क्या चेक करेंगे, कॉलम, तो बी में कितना कॉलम है, दो, ठीक, और ए का क्या चेक करेंगे हम, रो चेक करेंगे, तो ए में कितना रो है, दो, यानी कि बी ए भी पॉसिबल है, डिफाइंड है, परिभाषित है, मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, और ए बी का भी मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है। अब हमको ये चेक करना है कि दोनों को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब कि जब ए बी निकालेंगे और बी ए निकालेंगे तो दोनों क्या समान आते हैं या नहीं आएंगे, ठीक है। और मैंने क्या बोला था कि कोई ज़रूरी नहीं है कि आप जब मल्टीप्लाई करिएगा ए बी या बी ए को तो उसका रिजल्ट समान आएगा, ठीक है। It is not necessary कि A B equal to B A हो अगर दोनों परिभाषित है तो। चलिए इस केस में हम लोग जो है ना एक एग्जांपल ये लिए हुए हैं, तो इसको हम लोग सॉल्व करके ट्राई कर लेते हैं। ठीक, तो हम लोगों ने देखा था कि matrix के मल्टीप्लिकेशन को कैसा करते हैं। सबसे पहला जो matrix का मल्टीप्लिकेशन वीडियो था तो मैंने कुछ नहीं बताया था आप लोग को, ठीक है। अब तो बहुत सारे चीज़ बता दिए, बहुत सारे पॉइंट पे हम लोगों ने डिस्कस किया, लेकिन पहला जो लेक्चर था वो डेडिकेटेड था आपको सिर्फ कि मल्टीप्लिकेशन किस तरह से करते हैं, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने प्रैक्टिस किया होगा, और मैंने बोला भी था कि आप लोगों को प्रैक्टिस करना है, जितना मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल हो प्रैक्टिस करने का एग्जाम से पहले, ठीक है, उतना कर लीजिए, क्योंकि आपको matrix जो है अब आपके लाइफ के साथ जोड़ने वाला है, ठीक। आप किसी भी फील्ड में जाएंगे, ठीक है, मैथ रिलेटेड आप किसी भी फील्ड में जाइएगा तो अब जो है matrix आपका पीछा नहीं छोड़ेगा, ठीक है। तो आप इसको अपने जो होता है ना कि ब्लड सेल में matrix को घुलाना, इसके ऑपरेशंस को और इसके प्रॉपर्टीज़ को, तो उसको आप रख लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये जो है matrix आपका एक हायर लेवल हायर एजुकेशन के लिए आपका ये बेसिस है, ठीक है, बेस है आपका, ठीक। तो सबसे पहले देखिए हम लोग क्या निकाल रहे हैं, ए बी निकाल रहे हैं, ठीक है। तो ए और बी को हमने लिख लिया और चेक कर दिया कि हाँ इसका मल्टीप्लिकेशन जो है वो पॉसिबल है, ठीक है। तो हम सिर्फ किस तरह से हम लोग करते थे, ए बी अगर निकालना है तो हम लोग यहाँ क्या निकाल रहे हैं, ए बी, ठीक है। तो ऐसे गए, ठीक है। अगर आपको नहीं आ रहा मल्टीप्लिकेशन तो जो है फर्स्ट वीडियो को चेक करिए, ठीक है, आपको समझ में आ जाएगी कि matrix multiplication करते कैसे है, ठीक है। तब भी यहाँ पे भी आप देख सकते हैं मैं कर रहा हूँ, तो यानी कि वन इंटू टू, ये वन इंटू टू हो गया, plus minus two into four, ठीक है, फिर प्लस थ्री इंटू टू, ठीक। उसके बाद से फिर यहाँ one into three plus minus of two into five, plus three into one. ठीक, इसी तरह से दूसरे रो के लिए भी करेंगे तो minus four into two plus two into four plus two into two. इसी तरह से इसका भी करेंगे, minus four into three plus two into five plus five into one. ठीक है, इसको सिंप्लीफाई करिए तो आपको क्या मिल जाएगा, ए बी मिल जाएगा। ठीक है, इसको सिंप्लीफाई करके देखिए कि ए बी आपका क्या आ रहा है। ठीक है, ठीक है, तो जब आप मल्टीप्लिकेशन कर लीजिएगा तो आपका ए बी जो है ये आएगा जब इसको सॉल्व करिएगा। ठीक, यहाँ पे एक मैंने मिस्टेक किया था क्योंकि देखिए इसको जब करिएगा तो minus four into two plus two into four, यहाँ कितना होगा फाइव इंटू टू। ठीक है, तो यहाँ रेक्टिफाई कर लीजिएगा। ठीक, रेक्टिफ सिंपल सी बात है, आपको भी ट्राई करना है, आप ए बी लिखिए और उसको ट्राई करके देखिए कि इतना आ रहा है या नहीं आ रहा है। अब सेम वे में हम लोग किस किसको देखेंगे, हम लोग बी ए को भी चेक कर लेते हैं। तो बी ए को निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, matrix बी को लिखेंगे। ठीक है, तो matrix बी कितना है, two four two three five. Order बहुत इंपॉर्टेंट रखता है matrix में, पहले क्या लिख रहे हैं उसके बाद क्या लिख रहे हैं, तो ऑर्डर को इधर उधर नहीं करना है। ठीक है, वन माइनस टू थ्री, ठीक, उसके बाद से माइनस फोर टू फाइव। ठीक है, ये क्या निकाल रहे हैं हम, आपको बी ए निकाल रहे हैं। ठीक, तो इसको आप मल्टी करके देखिए। ठीक है, ये matrix मल्टीप्लिकेशन तो फर्स्ट लेक्चर में ही बताया हुआ है। तो इस तरह से करेंगे टू इंटू वन, ठीक है, plus three into minus four. ठीक है, ये इस तरह से जाएगा, फिर ये इससे भी मल्टीप्लाई होगा, फिर ये इससे भी होगा। ठीक है, उसके बाद से फिर क्या होगा, two into minus two plus three into two. ठीक है, उसके बाद से फिर आपका क्या होगा, two into one, two into three, ये वाला इससे फिर प्लस थ्री इंटू फाइव। ठीक, इसी तरह से क्या होगा, four into one plus five into minus four, फिर क्या होगा, four into minus two plus five into two. ठीक है, इसी तरह से क्या होगा फिर आपका four into three plus five into five, last वाला क्या हो जाएगा, two into one plus one into minus four, फिर two into minus two plus one into two, फिर two into three plus one into five. ठीक है, इसको आप लोग करिए अपने से। ठीक है, यहाँ से कॉपी पेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग को बताया गया, आप लोग खुद से करिए। ठीक, और इन रिजल्ट को मिलाइए कि आप लोगों ने जो किया वो सही है या गलत है। ठीक है, तो आप लोग जब कर लीजिएगा इसको सिंप्लीफाई तो देखिए ये आएगा आपका बी ए।
ठीक है, तो देखिए यहाँ जो बी ए एकदम क्लियर विजिबल है कि आपका जो बी ए आया और ए बी आया, ठीक है, एक तो सबसे पहली बात ए बी ये आया, ये आपका कितना टू बाई टू का matrix आया, ठीक, और बी ए जो आया वो कितना का आया, थ्री बाई थ्री का matrix आया, ठीक है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अगर परिभाषित है ए बी बी ए, मतलब कि अगर मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है तो कोई ज़रूरी नहीं कि ए बी और बी ए जो है वो सेम आएगा। सेम रिजल्ट तो छोड़ दीजिए, यहाँ पे ऑर्डर भी डिफरेंट आ रहा है, A B two by two का आया और B A three by three का आया, ठीक। अगर matrix का मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है तो हम लोगों ने, ठीक है, तो मेन पॉइंट क्या था, अगर आप लोग को ऑर्डर भी पता है दो matrix का तो उसके रिजल्ट का क्या ऑर्डर होगा ये भी मैंने लास्ट क्लास में बताया था। ये कैसे, ये अगर ये एम है ये एन है, ठीक है, तो ये एन होगा क्योंकि अगर ए बी पॉसिबल है तो ये एन होगा, ये क्या होगा, मान लीजिए कि कुछ भी के होगा, ठीक है। तो ऑर्डर जो होगा क्या होगा वो, अगर ए बी निकाले तो टू बाई टू का, तो टू बाई टू का आया था, ठीक। इसी तरह से टू, इसी तरह से हम किसका निकाल रहे हैं, ए बी ए निकाल रहे हैं, तो बी ए जब निकाल रहे हैं तो बी कितना ऑर्डर का है, थ्री बाई टू का है, और ए कितने का है, टू बाई थ्री का है। मतलब कि ये इसको मान लीजिए आप, इसको मान लीजिए एम, ठीक है, ये एन, ये भी एन होगा, ये मान लीजिए कुछ भी पी, ठीक है। तो ऑर्डर क्या होगा, बी ए का ऑर्डर क्या होगा, बी ए का ऑर्डर क्या होगा, थ्री एम इंटू पी यानी थ्री बाई थ्री का। तो निकाले थे हम लोग बी जो, वो भी कितना निकला था, थ्री बाई थ्री का निकला था, और ए भी कितना आया, टू बाई टू का, ठीक है। तो ओवरऑल बात यही है ना कि ए बी और बी ए अगर दोनों डिफाइंड है, मतलब दोनों का मल्टीप्लिकेशन अगर पॉसिबल है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि दोनों आपका जो है मल्टीप्लिकेशन रिजल्ट जो है वो सेम आएगा, कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। अब जो है अब हम लोग नेक्स्ट एक दो पॉइंट और है, ठीक है, उस पर डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट क्या बोल रहा है कि multiplication of diagonal matrices of same order will be commutative. मतलब कॉम्यूटेटिव मतलब क्या, किसी भी क्रम में आप मल्टीप्लाई करिए सेम होगा, ठीक। तो ये काफ़ी ध्यान देने वाली बात है। अब जैसे कि सबसे पहले सबसे पहले आपको डायगोनल matrix पता रहना चाहिए कि क्या होता है। नहीं पता है तो टाइप्स ऑफ matrix का लेक्चर देखिए, उसमें हर एक Type Of matrix, हर एक जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप होते हैं aavyooh के, हर एक टाइप को बताया गया, तो वो देखना बहुत ज़रूरी है। तब भी यहाँ हम एक डायगोनल matrix का एग्जाम्पल ले रहे हैं, और क्या बोल रहा है, diagonal matrix with same order, मतलब कि दोनों की कोटि क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। तो सबसे पहले ए जो है एक डायगोनल matrix लीजिए, तो डायगोनल एलिमेंट को छोड़ करके सारे क्या होंगे, जीरो होंगे। तो एक डायगोनल एलिमेंट को लिख लिए और सारे क्या होंगे, जीरो होंगे सारे एलिमेंट। तो ये ए जो है हम कितना का matrix लिया है, टू बाई टू का लिया है, टू बाई टू का, ठीक। एक और matrix लेते हैं बी, ठीक है, तो बी भी जो होगा क्या, सेम ऑर्डर का रहना चाहिए, ठीक, और वो भी डायगोनल matrix रहना चाहिए। तो डिफरेंट डायगोनल matrix लेते हैं, तो डायगोनल एलिमेंट जो होगा वो नॉन जीरो होगा, ठीक, अदर एलिमेंट्स क्या होंगे, जीरो होंगे। तो अदर एलिमेंट्स को मैंने जीरो रख दिया, ठीक, ये हो गया। और ये भी कितना का है, सेम ऑर्डर का, यानी कि टू बाई टू का है, ठीक। अब हम क्या करते हैं, ए बी और बी ए दोनों निकालते हैं।
ठीक है, ए बी और बी ए दोनों निकालते हैं। तो सबसे पहले चलिए हम ए बी निकालते हैं। तो ए बी जब निकालेंगे तो सबसे पहले ए को रखेंगे, फिर बी को रखेंगे। ठीक है, तो, तो इसको ए रखिए तो यहाँ वन होगा, यहाँ जीरो जीरो टू। ठीक, उसके बाद से फिर हम बी को रखेंगे तो बी कितना है आपका थ्री जीरो जीरो फोर। ठीक, अब इसको निकालिए तो कितना होगा करके देखिए इसको ऐसे, तो three into one three zero into zero plus कर देंगे तो थ्री ओवरऑल हो जाएगा। फिर one into zero zero plus zero into four zero होगा। ठीक है, फिर zero into three zero plus two into zero zero होगा। ठीक है, फिर जीरो इंटू जीरो जीरो होगा, two into two into four यानी कि एट होगा, यानी कि ए बी आपका ये निकला। ठीक, अब क्या करिए आप बी ए निकालिए। ठीक है, अब हमको क्या निकालना है, बी ए। अब जो है बी ए निकालते हैं। ठीक, तो सबसे पहले क्या रखेंगे, बी को रखेंगे, यानी कि थ्री जीरो जीरो फोर। ठीक है, उसके बाद से आपका ए को रखेंगे, यानी कि वन जीरो जीरो टू। ठीक है, अब मल्टीप्लाई करिए। ठीक है, तो क्या होगा देखिए, थ्री इंटू वन थ्री होगा और plus zero into zero zero होगा, यानी कि थ्री प्लस जीरो थ्री होगा। ठीक, फिर three into zero three zero into two zero, ठीक है, तो यहाँ जीरो होगा। फिर zero into one zero four into zero zero होगा। ठीक, फिर जीरो इंटू जीरो जीरो होगा और फोर इंटू टू एट होगा। देखिए तो इन जनरल क्या होगा कि अगर ए बी और बी ए डिफाइंड है, परिभाषित है, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि दोनों बराबर होंगे। लेकिन अगर ऐसा केस आ रहा है जिसमें जो है ए जो है एक डायगोनल matrix है, ए जो है एक डायगोनल matrix है, बी भी जो है डायगोनल matrix है। डायगोनल matrix मतलब क्या कि ये डायगोनल यही होता है, डायगोनल का जो एलिमेंट होगा वो नॉन जीरो होगा और बाकी सारे एलिमेंट जीरो होंगे। तो ये आपका डायगोनल matrix हो गया। तो ए और बी डायगोनल matrix है। और दूसरा पॉइंट क्या कि दोनों क्या होने चाहिए, सेम ऑर्डर का अगर है, दोनों अगर सेम ऑर्डर का। देखिए यहाँ पे ए ए कितना है टू बाई टू का है और बी भी टू बाई टू का है। ठीक है, और ए और बी क्या होना चाहिए, डायगोनल matrix होना चाहिए। तो उस केस में हम क्या बोल सकते हैं कि A B equal to B A होगा। बस एक यही केस है जिसमें कि ये इक्वल होगा। और क्रम विनिमय जो लॉ होता है, नियम होता है, इस केस में फॉलो होगा, अदरवाइज नहीं होगा। अदरवाइज हम क्या बोल सकते हैं कि A B is not equal to B A, जो कि हम लोग लास्ट एग्जाम्पल देखे थे उसमें इक्वल नहीं आ रहा था। ठीक है, तो ये था कुछ कुछ पॉइंट, ठीक है, जो कि हम लोगों को डिस्कस करना काफ़ी ज़रूरी था मल्टीप्लिकेशन पढ़ने के बाद। ठीक है, अब देखिए कि एक एक है कि दो matrix को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हम क्या हो जाएगा, वो जीरो हो जाएगा, मतलब कि जीरो नल matrix आएगा, ठीक है। Zero matrix as the product of two non zero matrix, मतलब कि अगर दो नॉन जीरो matrix है, ठीक है, मान लीजिए कि ए एक matrix है जो कि नॉन जीरो है, ठीक है, मान लीजिए जीरो माइनस वन, ठीक है, और जीरो टू, ये एक ए matrix है और बी एक matrix है, ये भी नॉन जीरो है, ठीक है, थ्री फाइव और जीरो जीरो, ठीक। अब देखिए ए बी अगर हम निकालते हैं, ए बी अगर निकालेंगे तो पहले ए को लिखेंगे फिर बी को, ठीक है। तो अब देखिए हम डायरेक्ट कर रहे हैं तो zero into three zero plus minus one into zero zero होगा, ठीक है, फिर zero into five zero plus minus one into zero zero होगा, ठीक, zero into three zero two into zero, दोनों को प्लस करेंगे तो जीरो, फिर zero into five zero plus two into zero यानी कि जीरो। तो ओवरऑल करने का बात यह है कि अगर ए और बी दोनों नॉन जीरो matrix है, ठीक है, तो ये भी पॉसिबल है कि दो नॉन जीरो matrix को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो वो जीरो नल matrix भी हो सकते हैं। तो यही बात है कि if the product of two matrices is zero matrix, ठीक है, it is not necessary that one of the matrices is zero matrix. मतलब कि जैसे कि हम लोग सिंपल जब मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो क्या बोलते हैं कि अगर मान लेते हैं कि देखिए सिंपल matrix अगर टू इंटू जीरो करेंगे तो जीरो होगा, तो किसी एक को जीरो होना पड़ता है, ठीक है। सिंपल मल्टीप्लिकेशन जब हम लोग पढ़ते थे तो अगर बोलते थे कि कोई भी एक अगर जीरो है तो ओवरऑल प्रोडक्ट क्या होगा, जीरो होगा। लेकिन matrix के केस में ऐसा नहीं है। matrix के केस में क्या है कि अगर दो नॉन जीरो matrix है, देखिए इसमें ए और बी दोनों नॉन जीरो है क्योंकि कोई ना कोई एलिमेंट है इसमें, ठीक है, सारे जीरो नहीं है, तो दोनों को जब मल्टीप्लाई किया तो आपको क्या मिल रहा है, जीरो मिल रहा है। तो इस केस में ऐसा नहीं है जो सिंपल केस में होता है। सिंपल केस में क्या है कि अगर प्रोडक्ट को जीरो होना है तो ए को कोई भी अगर जीरो है या दोनों जीरो है तो जीरो होगा। लेकिन matrix के केस में ऐसा नहीं है, अगर दो नॉन जीरो एलिमेंट भी है तो उनके प्रोडक्ट जो है जीरो हो सकते हैं। इसलिए इस पॉइंट को हम बताएं क्योंकि ये पॉइंट बताना बहुत ज़रूरी था ताकि आपको इसको आप सिंपल वे में ना ले। सिंपल वे <clears throat> simple way में मतलब हम लोग क्या सोचते हैं कि अगर एक कोई जीरो है तो उसको <clears throat> multiply करेंगे तो क्या होगा, वो जीरो हो जाएगा। लेकिन matrix के केस में ऐसा नहीं है, अगर दो नॉन जीरो matrix को भी मल्टीप्लाई करेंगे तो वो जीरो हो सकता है, ठीक है। इस लेक्चर में इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग क्या देखेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज देखेंगे matrix के मल्टीप्लिकेशन का। ये matrix के मल्टीप्लिकेशन पे बहुत सारी बातें हुई, अभी तक हम लोगों ने बहुत सारे पॉइंट पे डिस्कस किया और हर एक बिंदु को देखा, किसी भी बिंदु को मैंने छोड़ा नहीं है, ठीक। नेक्स्ट क्लासेस में हम लोग प्रॉपर्टीज़ को देखेंगे, matrix का जो एसोसिएटिव लॉ है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ है, matrix multiplication का जो एसोसिएटिव लॉ है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ है, ठीक है, इन सारी प्रॉपर्टीज़ को देखेंगे। ठीक है, उसके बाद से हम लोग जो है बहुत सारा क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ठीक, बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। उसके बाद से जो है मेनली matrix के मल्टीप्लिकेशन पे जो है हम लोग बहुत सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। उसके बाद Exercise थ्री पॉइंट टू को हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक, अब देखिए बस मेरा इसमें प्रॉपर्टीज़ ही बाकी है। ठीक है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग एक्सरसाइज थ्री पॉइंट टू को सॉल्व करना शुरू कर दें अगर अभी अब तक आप लोगों ने शुरू नहीं किया है तो। ठीक है, क्योंकि बहुत ज़रूरी है मैथमेटिक्स में क्वेश्चंस को सॉल्व करना। ठीक, उसके बाद से फिर हम लोग जाएंगे डिफरेंट टॉपिक्स पे, ट्रांसपोज पे, फिर इन्वर्स निकालना matrix का। ठीक है, तो इस लेक्चर में अभी तक इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए good bye and thank you.